कुछ दिनों से बिहार में कई बच्चे चमकी बुखार से प्रीडितो कर अपनी जिंगी खोवेटें तो चलिए आ जानते हैं चमकी बुखार के लक्षन और उसके बचाप के बारे में चमकी बुखार से ग्रस्ट होने पर बच्चोवा बैक्ती में दिखने वाले लच्छन तो पहला जो लच्छन है अचानक तेज बुखार आना दुसरा जो लच्छन है हाथ पैर में अकड़ाना या लगतार एठार होना तिसरा जो लच्छन है बेहोस हो जाना चौथा जो लच्छन है शरीर का कापना पाच्मा जो लच्छन है शरीर पर चकता निकलना छठा जो लच्छन है दाद पर दाद दवाये रहना कैसे बचाएब खुद को या अपने करिबियों को चंकि बुखार की चपेट में आने से जानिये बचाब के तरीके पहला है बच्चो को दूप से दूर रखें दूसरा है अधिक से अधिक पानी का सेवन कराएं तिसरा है हलका साधारन ख़ानां खिलाएं बच्चों को जंग खानों से दूर रखे. एक्जामपल के लिए हमने एक सिंपल थाली रखा है जिसमें रोटी, चावल, धाल और कुछ सब्जिया है. तो बच्चों को इस तरह का खाना दे. जंग खानें से दूर रखे. जंग खानें को बच्चे को मना करे. खाली पेट लिची न खाने दे अगर बच्चा भूखा है तो उसे कुछ खाना खिलाए उसके बाद उसे लिची खाना हो जो भी खानों खाए लेकिन भूखे पेट लिची खाने से मना करे बच्चे को जूठे वा सड़ हुए फल न खाने दे काउं में आदत होती है कि जो जूठे होते हैं वो बच्चे को अक्सर दिया जाता है खाने के लिए तो जूठे खाना बच्चे को मत खिलाए ये उसके लिए बिमारी का कारण बन सकता है बजार में जो कम पैसे में सड़ हुए फल मिलते हो कभी न खरी दे आपके पास पैसे नहीं है तो फल ना खरीदे लेकिन ये जो बिमारी पनपने वाले जो फल है इस तरह के फल को आप ना खरीदे बच्चे को उन जगों पर न ले जाएं जहां सुवर रहते हैं खाने से पहले और बाद में साबुन से हाथ जरूर दोलाएं ताकि उनके हाथ में जो भी बैक्रियाँ हो अच्छी तरह से मर जाए और उनको बिमार होने से बचाए बच्चों को नाखुन न बढ़ने दे, नाखुन में भी गंदगी पनपते हैं और बच्चे को अक्सार आधत होता है कि अपना नाखुन को दाथ से हमेशा मुँँ में रखते है रात के खाने के अबाद हलका पुलका मीठा किलाए रात में सोते समय मच्छर दानी को प्योग क करें तो अगर हमारा वीडियो पसंद आया हो तो सब्सक्राइब करें लाइक करें और सेर करें थैंक यू